नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड living चैनल पे और वीडियो की शुरुआत और हमारा टॉपिक भी आज का गुलाब के पौधों के ऊपर ही है कि इस इतनी गर्मी में आप अपने English गुलाब को कैसे बचा सकते हो और आपने गर्मियों में ऐसी वो क्या चीज़ अपने गुलाब में डालनी है ताकि वो हेल्दी भी रहें और वो ज़्यादा गर्म भी ना हो। तो ये देखिए कितने बड़े बड़े साइज़ के English गुलाब खिल रहे हैं, जबकि इनका इतना बड़ा होने का मौसम भी नहीं है। तो मैं वही सारी चीज़ें शेयर करती हूँ दोस्तों जो मैं घर में अपना आसानी से आप लोगों को मिल भी जाती है और हमारे घर से ही ऑलमोस्ट निकलती है वो। एक आध चीज़ है जो आप सर्च करके थोड़ा आसपास देख लिया करो जहाँ भी आपको अवेलेबल हो। तो दोस्तों ये मेरे गुलाब हैं और बिल्कुल ये छोटे छोटे से गमलों में ही लगे हुए हैं। पहले ये परली तरफ साइड में रखे हुए थे, वहाँ धूप ज़्यादा आनी शुरू हो गई थी तो मैंने तीन चार दिन से इनको यहाँ शिफ्ट किया था। तो पहले तो बिल्कुल मुरझाए हुए थे, आपको इनकी पत्तियाँ भी थोड़ी सी दिख रही होंगी ऐसी, लेकिन अब दो चार दिन से देखो इनमें कितने अच्छे फूल खिलने शुरू हुए हैं और वहाँ बिल्कुल उस तरफ ये बिल्कुल मरने वाली हालत में थे। तो बस जो मैंने किया वो मैं आपको बता ही देती हूँ। दो के साथ मैंने किया था और दो के साथ मैं अभी आपके साथ शेयर करती हूँ। दो मैंने छोड़ दिए थे, पहले मैंने खुद देखा, मैंने कहा एक बार देखूँ इसका रिजल्ट। तो बिल्कुल आपने भी अपने English गुलाब को ऐसे ही बचाना है दोस्तों, क्योंकि बहुत ठंडे इलाकों के पौधे हैं ये, वो कहने वाली बात है, क्योंकि उन लोगों ने अपने हिसाब से इसकी केयर tips रखी हुई है, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर सर्दियाँ ही होती हैं, होती सर्दियाँ हैं और उसकी धूप में ये बहुत अच्छे खिलते हैं। और हमारे यहाँ भी सर्दियाँ होती हैं तब हम गुलाब को धूप में रख ही देते हैं, लेकिन इतनी गर्मी वाले पौधे नहीं है दोस्तों, ये बहुत ठंडक वाले प्लांट्स हैं ये, और इनको वही धूप अच्छी लगती है जो कि हमारे सर्दियों में होती है। तो अब सर्दियां तो जा चुकी हैं और बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है, कहीं तो टेम्परेचर चालीस के ही पार जा चुका है। और आज बिल्कुल दोस्तों मैंने भी जो मैं कई दिन से नेट लगाने की सोच रही थी और मेरे पौधे भी आप देख ही रहे हैं, ये गुलाब मैं बता ही रही हूँ आपको उस तरफ रखे हुए थे और वहाँ ज़्यादा देर तक धूप आती थी तो ये जल भी रहे थे। तो यहाँ धूप तो खैर यहाँ भी आती है, लेकिन यहाँ काफ़ी देर बाद आती है, तीन चार बजे के लगभग। तो बस मैं आपके साथ वही शेयर करती जाऊंगी। इन दो के साथ तो इसके और इसके साथ तो मैंने कर दिया, और ये दो रह गए थे जो एक उधर रखा है कि ये आपके सामने रखा है। तो आपने अपने English गुलाब को कैसे बचाना है वो अब आप देखते जाएं, मैं जो जो कर रही हूँ।
तो सबसे पहले तो दोस्तों, अगर उसकी मट्टी हार्ड हो गई हो या उसमें कोई भी पत्तियाँ वगैरह गिरी हुई हो तो आपने बिल्कुल उनको रिमूव कर देना है, क्योंकि कई बार पानी तो हम रेगुलर देते ही हैं, पानी हम इसलिए देते हैं ताकि हमें लगे इतनी गर्मी है और कहीं हमारे पौधे मरी ना जाएँ। तो आपने ज़्यादा भी पानी नहीं डालना है। कई बार फंगस आने की वजह से भी आपका सारा का सारा गुलाब खराब होना शुरू हो जाता है, डाईबैक की समस्या हो जाती है और वो फंगस की वजह से ही होती है। तो इतना पानी डालें जब आपको बिल्कुल इसकी मट्टी ड्राई लगे तभी आपने इसमें पानी डालना है, अदरवाइज ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने शेड वगैरह में रखा हुआ है और बिल्कुल इसको अब इनडायरेक्ट सनलाइट में रख दें, ज़्यादा धूप में तो बिल्कुल रखना ही नहीं है इसको अब English गुलाब को, और हो सके तो और प्लांट्स के साथ मिक्स करके जैसे मैंने रखे हुए हैं शेड में रख दें। और ये है दोस्तों वो खाद जो कि गर्मियों में आप बिल्कुल डाल सकते हो, ना इतनी गर्म है ये। और आपको पता ही है दोस्तों कि जो हमारे गुलाब हैं वो बहुत हैवी फीडर होते हैं। अगर आप इसको टाइमली खुराक नहीं दोगे तो इस तरह से आपके सुंदर सुंदर फूल भी नहीं खिलेंगे और ना ही आपके प्लांट जो है वो ज़्यादा ग्रीन नजर आएंगे और ना ही उनकी अच्छी अच्छी ब्रांचेज निकलेंगी। तो टाइमली आपको इनको कुछ ना कुछ खाद वगैरह देना होता है ताकि इनकी ग्रोथ भी अच्छे से हो। और दूसरा जो कि हम गुलाब को लगाते ही हैं फ्लावरिंग के लिए कि सुंदर सुंदर फूल खिले इनमें, तो बस आपने यही करना है। और ये है दोस्तों जाइम जो कि सी वीड से तैयार होती है, जो हमारी समुद्री काई होती है उसको डिकम्पोज करके फैक्ट्रीज में तब ये इस तरह के दाने से बनाए जाते हैं। और बिल्कुल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है ये, और इतना गर्म भी नहीं है। और आपके गुलाब के पौधों के लिए सारे के सारे मौसम में, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, सबसे बेस्ट है। और बिल्कुल चिंता की बात नहीं है। जिन मेरे बहन भाइयों के पास ये है नहीं, अब कमेंट भी आएंगे मेरे पास कि हमारे पास जाइम नहीं है, कहाँ से लें। तो अगर आपको अवेलेबल हो जाती है एग्रीकल्चर शॉप से तो आप बिल्कुल ले लें, और अगर नहीं होती है तो गोबर की फुली डिकम्पोज्ड खाद जितनी ज़्यादा पुरानी हो उतनी सबसे बढ़िया, बिल्कुल मट्टी सी जो होगी हो, और कम से कम छः महीने पुरानी तो हो, कच्ची खाद नहीं डालनी है। और दूसरा दोस्तों आपने क्या करना है, जो हमारे गुलाब के पौधों को सबसे ज़्यादा पसंद है एसिडिक सॉइल। कई बार लोग कहते हैं कि कौन सा विनेगर डालें, विनेगर नहीं है हमारे पास, तो बिल्कुल मैं उसी का इलाज बताऊंगी आपको। और जब ये धूप में रखे थे तब तो ये जली गए थे, लेकिन अब ये कुछ इस साइड रखने से ठीक होना शुरू हो गए हैं। और ये है दोस्तों मेरा जो मैं किचन में बच्चे शिकंजी वगैरह पीते हैं, बच्चे क्या सभी पीते हैं, और सैलेड वगैरह में भी हम नींबू वगैरह डालते रहते हैं। और गर्मियाँ तो हैं ही दोस्तों, और मुझे नहीं लगता किसी भी किचन में नींबू का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता होगा। और छिलके हम ऐसे ही डस्टबिन में डाल देते हैं तो आपने उनको डस्टबिन में नहीं डालना है और अपने आसपास कोई भी बाउल रख लें या मग रख लें, उसमें पानी डाल के और अपने जितने भी छिलके आपके इकट्ठे होते जाएँ इस तरह से, जब आप इनका रस निकाल लेते हो तो आपने उसमें डालते जाना है बस। और बस दो तीन दिन रख के आपने इस पानी में उसके सारे नींबू वाले सारे गुण आ जाएँगे। और हमारे गुलाब के पौधों को दोस्तों थोड़ी सी खट्टी खट्टी सोइल पसंद होती है तो बस दो में तो मैं दे चुकी थी और मैं आपके सामने करके दिखा देती हूँ आपने कैसे करना है। और ये स्क्वीज़र मेरे पास एक एक्स्ट्रा पड़ा हुआ था तो ये बिल्कुल मुझे अच्छा लगा कि नींबू भी नहीं आएँगे इसमें और जितना भी मैंने थोड़ा थोड़ा प्लांट में जिसमें डालना होगा मैं डालती जाऊँगी। जिसके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, ऐसे ही डाल दो छान के। और अगर ये है तो सबसे बढ़िया है, क्योंकि फिर हम इसमें और पानी भर के रख देंगे और जितना हमें इसमें से लेना है वो हम लेते जाएँगे। तो बस यही दो चीज़ें दोस्तों, बिल्कुल गर्मियों में आप ये अपने प्लांट्स में बिल्कुल डाल सकते हो और इतने सुंदर सुंदर प्लांट आप भी गुलाब के बना सकते हो। और तीसरी चीज़ मैंने बताई दी दोस्तों, आपको इन्हें बिल्कुल शेड में रखना है। ये दो चीज़ें तो आप डाल ही देना, ये इतनी गर्म भी नहीं होती और इनकी तासीर कोई गर्म नहीं है, बिल्कुल जैसे हम गर्मियों में ठंडी ठंडी शिकंजी पीते हैं और ठंडी ठंडी चीज़ें खाते हैं, बिल्कुल ये जो हमारी खाद है वैसी है और आपके भी इतने सुंदर सुंदर फूल खिलेंगे। और दूसरा इसकी कटाई छटाई भी आप करते रहा करें, जैसे कि कुछ तो पत्तियाँ मेरी धूप में सूख गई थी, ये कोई बीमारी नहीं है, धूप में ड्राई हो गई थी, लेकिन अब जो नई ग्रोथ आ रही है वो अच्छी आ रही है इस पर तो बस जो ड्राई वगैरह आपको दिखे, जो लेगी ब्रांचेस दिखे, उनको हल्का हल्का कट किया करें। English गुलाब में दोस्तों ज़्यादा प्रूनिंग की कोई ज़रूरत नहीं होती, बस जहाँ से फूल निकला है उससे दो तीन ब्रांचेज लीव्स की छोड़ के आप एक नोड के ऊपर से तिरछा कट बाहर की तरफ लगा दिया करें, तो वहाँ से और ब्रांचेस निकलेंगी, क्योंकि English गुलाब में एक ब्रांच पे, नई ब्रांचेस पे ही हमेशा फूल खिलते हैं और एक बार खिलने के बाद वहाँ नहीं खिलेंगे तो आप उसको कट कर दें तो फिर उसमें से और ब्रांचेस निकलेंगी। तो ये देखिए दोस्तों, आज सुबह सुबह मैंने ये शुभ काम कर ही दिया और ये नेट लगवा दिया। मुझे बड़ा दुख हो रहा था, पौधे सारे जल रहे थे और अभी देखिए सारे कितने अच्छे लग रहे हैं। और ये देखिए धूप में इनकी रंगत भी फूलों के बेचारों की कैसी होगी थी, लेकिन अब दो चार दिन में अब इतनी ज़्यादा धूप भी नहीं पड़ेगी इनके ऊपर। पहले तो डायरेक्ट पड़ती थी और ये भी सारे देखो सारे मेरे शेड में आ गए हैं। जामुन का मैंने बाहर की तरफ छोड़ दिया क्योंकि इसको धूप पसंद होती है और ये ऊपर तक जा रहा था, फिर नेट भी कवर नहीं कर पा रही थी इसको। तो जब नेट लगाते हैं थोड़ी सी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है क्योंकि कई प्लांट काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं।
और ये देखिए दोस्तों, मेरी मिर्च मेरे पौधे पे ही पकनी शुरू हो गई है, क्योंकि <laughs> रेडी वाले कई बार सब्जी के साथ इतनी सारी मिर्च देते हैं तो यहाँ से तोड़ने का मौका ही नहीं मिलता। लेकिन मैं आपको ये जान के दिखा रही हूँ, अगर आपके पास लाल मिर्च है तो उसका भी बहुत बढ़िया इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड बनता है। उनको पीस के मिक्सी में एक दो दिन रख के पानी में घोल के और अपने प्लांट्स में दे दें तो बिल्कुल आपके प्लांट्स ऐसे हेल्दी रहेंगे और किसी भी इंसेक्ट का अटैक आपके प्लांट्स में नहीं होगा। आपकी पत्तियाँ इसी तरह से सुंदर सुंदर होंगी, क्योंकि ये मौसम है मिली बग्स के अटैक का और कई बार बहुत सारे पौधे खराब हो जाते हैं हमारे इनके अटैक से। और ये जो हमने दोस्तों गुलाब के साथ ट्रीटमेंट मैंने आपको करके खाया था दो चार दिन पहले, एप्सम सॉल्ट और वो फिटकरी का पानी से, और ये देखिए अब इसमें कितनी सुंदर कलियां आ गई हैं और नई नई ग्रोथ भी इसकी कितनी हेल्दी आई है अब। और ये देखिए, ये मेरे और गुलाब है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, साइड में रखे हुए हैं, ये भी सब ठीक चल रहे हैं, सब पे नई नई ग्रोथ आ रही है। और ये अच्छे से चल रहे हैं क्योंकि मैंने इन सबको ग्रुप में रखा हुआ है, सबको कवर करा किया हुआ है, तो एक ठंडक से का माहौल बन जाता है सब जब आप प्लांट को इकट्ठा करके रखते हो। तो बिल्कुल आपने भी ऐसे ही रखना है। और ज़्यादा तेज़ धूप अगर गार्डन में आ रही है तो बिल्कुल मेरी तरह नेट लगा दें। ये मेरा बेल गुलाब है दोस्तों, इस पर पर्पल कलर के फूल आते हैं और इस पर भी देखो नई नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। जो पहले फूल आए थे वो मैंने पिंच कर दिए थे, बस ये दो ही ब्रांचेज छोड़ी थी इसकी। और जो आपके ग्राफ्ट एरिया से नीचे से कुछ भी निकल रहा हो उसको आपने कट कर देना है। ये देखिए अब मेरे सारे के सारे पौधे कवर हो जाएंगे, अब इन पे इतनी तेज़ धूप नहीं पड़ेगी। तो बस दोस्तों इसी तरह से सुंदर सुंदर फूल पौधे लगाते रहें, खुश रहें और ऐसे ही अच्छे अच्छे कामों में लगे रहें। Thank you very much, take care of you and your plants.